दोस्तों, Movies Hindified में आपका स्वागत है। आज आपको SuckmeshakespeerMovieinHindi नामक German मूवी की स्टोरी बताई जाएगी जो बेहद रोमांचक है। जेकी मुलर एक बैंक लूटने के कारण जेल में सजा काटने वाला एक अपराधी है। वो जेल में एक एकेडमिक कक्षा में जाता है जहां कैदियों को विभिन्न लेवल्स की शिक्षा प्रदान की जाती है। जेकी के ज्ञान को इवैल्यूएट करने पर टीचर को पता चलता है कि वो एक छठी क्लास के छात्र से भी मूर्ख है। वो सोचती है कि जनरल नॉलेज की कमी के कारण उसे सोसाइटी से दूर ही रखना चाहिए, लेकिन उसकी इच्छा के विरुद्ध उस दिन जेकी को रिहा किया जा रहा है। वो एक नया जीवन शुरू करने के लिए एक कचरा फोन और कुछ पैसे लेकर जेल से बाहर निकलता है, लेकिन वो बिल्कुल भी चिंतित नहीं है। यह पता चला है कि उसने जेल जाने से ठीक पहले एक मिलियन यूरो की चोरी की थी। उसकी दोस्त ज़ैनेप उसे उस स्थान पर ले जाती है जहां उसने पैसे छुपाए हैं और उसे स्थान के एग्जैक्ट कोऑर्डिनेट्स दे देती है। जेकी यह देखकर भौचक्का रह जाता है कि उसके पैसे पर एक स्कूल का जिम बना दिया गया है। वो पागल हो जाता है, लेकिन पैसे वापस पाने के लिए मन पक्का बनाता है। अगले दृश्य में एक गैंगस्टर जेकी के सिर को एक मेज पर मारता है और 2000 यूरो का कर्जा वापस मांगता है, जिसे उसने जेल जाने से पहले उधार लिया था। जेकी कुछ हफ्तों में पैसे वापस देने का वादा करता है और बदले में रहने के लिए स्थान मांगता है। गैंगस्टर एक स्ट्रिप क्लब का मालिक है और उसे एक डिस्प्ले रूम में रहने की अनुमति देता है। उस रात जेकी स्कूल में जमादार की नौकरी पाने का फैसला करता है। इस तरह वो जिम तक पहुंच सकता है और अपने पैसे तक एक सुरंग बना सकता है। अगले दिन वो इंटरव्यू के लिए स्कूल जाता है और लीसी नामक एक टीचर से मिलता है। उसका एक हंसमुख व्यक्तित्व है। एक विशेषता है कि उसे छात्र या तो प्यार करते हैं या फिर बहुत नफरत। जेकी प्रिंसिपल के ऑफिस में जाता है और देखता है कि लोगों का एक बड़ा ग्रुप नौकरी के लिए इंटरव्यू की प्रतीक्षा कर रहा है। हालांकि वे एक जमादार के हिसाब से कुछ ज्यादा ही सज धज कर आए हैं, लेकिन जेकी इसके बारे में ज्यादा नहीं सोचता। कंपटीशन से छुटकारा पाने के लिए वो फायर अलार्म तोड़ देता है, जिससे सभी लोग भाग जाते हैं। जब प्रिंसिपल बाहर आती है तो वो उससे कहता है कि एक छात्र ने इसे गलती से तोड़ दिया। जेकी को जल्द ही पता चला कि प्रिंसिपल को लगता है कि वो एक असिस्टेंट टीचर की पोस्ट के लिए आया है। वो उसको समझाने की कोशिश करता है, लेकिन वो उसे मौका नहीं देती। जब जेकी को पता चलता है कि टीचर्स को जिम की एक एक्स्ट्रा चाबी और 2000 यूरो का वेतन मिलता है, तो वो अवसर को जाने नहीं देता। अब एकमात्र समस्या उसकी एकेडमिक सर्टिफिकेट है, जिसे उसे अगले दिन स्कूल में जमा करना है। स्कूल के बाहर लीसी धूम्रपान करने वाले छात्र को रोकने की कोशिश कर रही है। जेकी उसकी मदद करता है और उससे एक फेवर मांगता है। वो सिलेबस को शेयर करने में दिलचस्पी लेने का दिखावा करता है, लेकिन वास्तव में उसका सर्टिफिकेट चुराना चाहता है, जिसे वो अपने आप के लिए यूज करना चाहता है। बाद में उस दिन वे उसके घर पर मिलते हैं और एक बेतुकी बातचीत करने की कोशिश करते हैं।
जब उसका ध्यान कहीं और होता है, तब जेकी उसकी चाय में ड्रग डाल देता है जिससे वो बेहोश हो जाती है। अवसर का लाभ उठाते हुए वो उसके एजुकेशनल सर्टिफिकेट के लिए पूरे घर की खोजबीन करता है और उसे प्रिंट करने की कोशिश करता है। लेकिन जब वो जल्दी में होता है तो प्रिंटर काम करने से मना कर देता है। तो जल्दी से जेकी फाइल को फ्लैश ड्राइव में सेव कर देता है। लीसी की दोस्त कैरो घर आती है और उसे बीच में पकड़ने वाली होती है। जेकी ऐसा नाटक करता है जैसे वो और लीसी एक साथ बिस्तर पर हैं और अपनी योजना को कवर कर लेता है। अगली सुबह वे स्कूल में एक दूसरे से टकराते हैं, लेकिन जेकी मानने से भी इनकार कर देता है कि कल कुछ हुआ भी था। लीसी उसकी वजह से परेशान है क्योंकि उसे लगता है वो ज़रूरत से ज़्यादा करीब आ चुके हैं। जैसे ही जैकी टीचर्स रूम में प्रवेश करता है, वैसे ही एक टीचर खिड़की से कूदकर अपनी जान देने की कोशिश करती है। वो अपनी कक्षा के छात्रों से इतनी परेशान थी कि जीवन समाप्त करने का फैसला किया। शुक्र है वो मरने से बच गई और उसे अस्पताल ले, लेकिन अब उसकी जगह लीसी को कक्षा दस बी में नियुक्त किया जा रहा है। कक्षा के छात्रों को भयानक शैतान के रूप में जाना जाता है। वे टीचर्स के साथ बेपनाह शरारतें करते हैं और उनके जीवन को नरक बना देते हैं। ये क्लियर है कि लीसी असाइनमेंट को लेकर कुछ बहुत ज़्यादा खुश नहीं है। अपनी पहली कक्षा में जेकी छात्रों को उनके लिए हर दिन अपनी पसंदीदा फिल्म की वीसीडी लाने का आदेश देता है अपनी कक्षा में देखने के लिए। जो सबसे अच्छी फिल्म लाएगा उसे बेहतर ग्रेड मिलेगा। ऐसा लगता है कि जेकी पढ़ाने का आनंद ले रहा है, लेकिन लीसी के लिए ऐसा नहीं कहा जा सकता था। छात्र उसके कहे हर शब्द पर हंसते हैं और बिल्कुल सहयोग नहीं करते। जब वो चौक उठाती है तो एक घिनौना पदार्थ उसे अपनी उंगलियों पर चिपका देखती है। फिर जैसे ही वो इसे धोने की कोशिश करती है, नल टूट जाता है। और जब एक तौलिया से खुद को सुखाने की कोशिश करती है तो पता चलता है कि एक काला पाउडर उसके पूरे मुंह पर लग गया है। अपमानित होकर वो जाने की कोशिश करती है, लेकिन दरवाजे के हैंडल में कुत्ते की गंदगी चिपकी हुई है। राक्षसों द्वारा पूरी तरह से पराजित होने के बाद वो प्रिंसिपल से अनुरोध करती है कि वो उसे किसी के साथ जिम्मेदारी शेयर करने दे। हालांकि प्रिंसिपल ने उसे जाने के लिए कहा अगर वो एक शिक्षक होने के दबाव को नहीं संभाल सकती। अपने पैसे के लिए खुदाई शुरू करने के लिए स्कूल के जिम जाता है। इस बीच लीसी के घर पर उसकी सहेली कारो उस प्रिंटर को ठीक करती है जो लीसी के एजुकेशनल परिणामों को प्रिंट करता है। प्रिंट का टाइम देखने पर उन्हें पता चलता है कि ये काम तब किया गया था जब जेकी घर में था और लीसी बेहोश हो गई थी। लीसी को संदेह है कि वो नौकरी पाने के लिए उसके डिप्लोमा का उपयोग करना चाहता है। वो स्कूल जाती है और प्रिंसिपल के कार्यालय में उसकी फाइलों की जांच करती है। परिणामों के मिलने पर उसे पता चलता है कि उसका संदेह सच है। कुछ मिनट बाद वो जेकी से टकराती है और उसे अपने डिप्लोमा का दुरुपयोग करने के लिए बाहर बुलाती है। वो उससे उसकी कीमत बताने के लिए कहता है, लेकिन लीसी को कोई पैसा नहीं चाहिए। वो केवल दस बी के शिक्षक के रूप में अपने कर्तव्य से छुटकारा पाना चाहती है। अगले दिन वे प्रिंसिपल से अपने कर्तव्यों की अदला बदली करने का अनुरोध कर रहे होते हैं। जेकी पहली बार कक्षा में कदम रखता है और बोर्ड पर खड़ा हुआ एक लिंक बना हुआ पाता है। वो अलमारी से कुछ लाने की कोशिश करता है लेकिन गलती से माउस ट्रैप पर अपना हाथ रख लेता है।
जैसे ही वो पीछे हटता है, एक घिनौना काला पदार्थ उस पर गिरता है और छात्र हंसते हैं। फिर भी वो कक्षा जारी रखने की कोशिश करता है, लेकिन इस दौरान कुर्सी से चिपक जाता है। अगले दिन जेकी पेंटबॉल गन के साथ तैयार होकर आता है। कुछ छात्र कक्षाओं से बाहर हैं और पूछने पर भी आने से इनकार कर रहे हैं। वो उन्हें बंदूक से घायल और सभी को कक्षा में इकट्ठा कर लेता है। वो केवल इतना चाहता है कि वे उसके पीरियड के दौरान वो चुप रहें, उसे परवाह नहीं है कि वो पढ़े या नहीं। जब लीसी चौक मांगने आती है तो वो एक छात्रा को रोती हुई देखती है। वो जेकी को इसके बारे में बताती है, जिससे वो छात्रा को चुपचाप रोने के लिए कहता है। लीसी को पता चल जाता है कि वो उन्हें कुछ भी नहीं सिखा रहा है और फ्री में सैलरी का मजा उठा रहा है। उस रात आवास की कठिनाइयों के कारण जेकी को स्ट्रिप क्लब से बाहर निकाल दिया जाता है। कोई रास्ता न दिखने पर वो लीसी के घर आता है। लीसी और कारो उसे एक घुसपैठिए समझकर उसे मारते हैं। वो रात को लिसी, कारो और लीसी की छोटी बहन लॉरा के साथ घर पर रहता है। अगली सुबह जेकी लीसी से उसे अपने घर में दो सप्ताह रहने देने की भीख मांगती है। शुरू में वो उसको धोखेबाज समझती है, लेकिन फिर उसे एक विचार आता है। वो उसे रहने देने के लिए सहमत हो जाती है, लेकिन केवल तभी जब वो वास्तव में दस बी पढ़ाएगा, न केवल उनके साथ घूमता रहेगा। एक जगह के लिए बेताब जेकी प्रस्ताव को स्वीकार करता है। उसे पढ़ाने में मदद करने के लिए वो उसे पढ़ाने की सामग्री और सिलेबस देती है। कारो उसे कक्षा के नेताओं को नियंत्रित करने की सलाह भी देती है, डैनियल और शांटेल। यदि नेता उसका सम्मान करेंगे तो अन्य अपने आप ही उसका अनुसरण करेंगे। जेकी नेताओं के बारे में विवरण पढ़ता है और पता चलता है कि वे पक्के अपराधी हैं। बाद में उस दिन लीसी और जेकी रात का खाना खाने के लिए स्ट्रिप क्लब जाते हैं। लीसी उसे बताती है कि कक्षा दस बी के डैनियल भविष्य में एक ड्रग डीलर बनना चाहता है, यही प्राथमिक कारण है कि उसकी पढ़ाई में कोई दिलचस्पी नहीं है। इस जानकारी के साथ जेकी छात्रों की मदद की कोशिश कर सकता है, भले ही उसे ऐसा करने में कोई रुचि नहीं है। उस रात जिम में खुदाई करते हुए उसे कई साल पहले दफन किया गया एक टाइम कैप्सूल मिलता है। जांच करने पर उसे लीसी की तस्वीर और अंदर एक नोट मिलता है। वो उसके नोट पर हंसता है जहां वो चाहती है कि वो इतनी मोटी न हो। आखिरकार वो गिर जाता है, अपने डेस्क पर सो रहा है। सुबह में छात्र उसकी बेहोशी का फायदा उठाते हैं और उसे एक मेकओवर देते हैं। लीसी शौचालय में उसकी मदद करती है क्योंकि वो अच्छा महसूस नहीं कर रहा होता है। वो उसकी जैसे देखभाल कर रही होती है, ऐसी जेकी ने कभी अनुभव नहीं किया है। वो धीरे धीरे लेकिन निश्चित रूप उसके लिए प्यार की फीलिंग्स डेवलप करना शुरू कर देता है। अगले दिन जेकी कक्षा दस बी को एक ड्रग डीलर के घर पे शैक्षिक दौरे पर ले जाता है। डैनियल देखता है कि एक वास्तविक अपराधी का जीवन कैसा दिखता है और एक अलग करियर का रास्ता लेने का फैसला करता है। जेकी छात्रों को लीसी की थिएटर क्लास में शामिल होने की सलाह देता है, अगर वे डीलर की तरह खत्म नहीं होना चाहते। वे रोमियो और जूलियट नाटक के ऑडिशन देते हैं। डैनियल ने रोमियो की भूमिका के लिए ऑडिशन दिया और बहुत अच्छा किया। हालांकि जेकी को लगता है कि नाटक बहुत पकाऊ है। वो और छात्र सामूहिक रूप से नाटक को फिर से लिखते हैं और एक आधुनिक और मनोरंजक संस्करण बनाते हैं। इसी तरह से कुछ और सप्ताह बीत जाते हैं। जेकी जिम के माध्यम से सुरंग खोदना जारी रखता है। वो और लीसी अच्छे दोस्त बन जाते हैं और छात्रों ने भी हर समय परेशानी पैदा करने के बजाय पढ़ना शुरू कर दिया है।
एक दिन छात्रों द्वारा दी गई शिक्षक की रेटिंग इंटरनेट पर जारी की जाती है। लीसी निराश है क्योंकि उसे किसी भी श्रेणी के लिए चुना नहीं गया है। अधिकांश शिक्षकों के लिए यह सिर्फ एक मूर्खतापूर्ण खेल है, लेकिन चूंकि लीसी चाहती है कि उसके छात्र उसे पसंद करें, वो बहुत निराश महसूस करती है। उसे बेहतर महसूस कराने के लिए जेकी उसे और छात्रों को एक स्टेशन पर ले जाता है जहां वे एक ट्रेन में तोड़फोड़ करते हैं। छात्र पहली बार लीसी के मजेदार पक्ष को देखते हैं और उसका सम्मान करना शुरू कर देते हैं। उन्हें भागना पड़ता है। पुलिस द्वारा लगभग पकड़े जाने के बाद भी लीसी रात का आनंद लेती है। अगले दिन छात्र उसे गैलरी में बधाई देते हैं और वो जो कुछ भी कहती है उसे करने के लिए विनम्रता से सहमत ही जाते हैं। फिर वे एक परियोजना के लिए एक खेत की यात्रा पर जाते हैं। बच्चों ने खेलते हुए गलती से लिसी को सेक्स हार्मोन से मारा जो उसे ठरकी बना देता है। दिन के अंत में जेकी को उसे घर ले जाता और उसे शांत करता है। उसकी छोटी बहन लॉरा चिंतित है क्योंकि बाल सेवाओं के लोग किसी भी समय वहां आ रहे हैं। अगर वे लीसी को ऐसी स्थिति में देखेंगे तो वे लॉरा को उसके साथ रहने देने पर पुनर्विचार कर सकते हैं। जब लीसी थोड़ी देर बाद जागती है तो वो जेकी को देखती है और लॉरा बाल सेवा वाले व्यक्ति से बात कर रही होती है। जेकी उसका देखभाल करने वाला प्रेमी होने का दिखावा करता है और उसे एक अभिनय के रूप में चूमता है। अधिकारियों के जाने के बाद लीसी उससे पूछती है कि वो बदले में क्या चाहता है। उसे आश्चर्य होता है जब उसने जवाब दिया कि उसने लॉरा के लिए ऐसा किया था। उस शाम जेकी को आखिरकार वो पैसा मिल गया जिसकी उसे तलाश थी। वो भावनाओं के रोलर कोस्टर से गुजरता है और खुशी के आंसू रोने लगता है। फिर वो स्ट्रिप क्लब में जाता है और अपने कर्ज का भुगतान करता है। यह पूछे जाने पर कि वो अब कहाँ जाना चाहता है, जेकी का दावा है कि उसे अपना नया जीवन पसंद आने लगा है। आधुनिक रोमियो और जूलियट के खेल के दिन हर कोई घबराया हुआ है। दिन के अंत में नाटक हिट होता है और प्रतियोगिता में दूसरा स्थान प्राप्त करता है। छात्र बहुत खुश होते हैं क्योंकि यह एक ग्रुप के रूप में ये उनका पहला काम था जो सफल रहा। अगले दिन जिम की कक्षा में छात्र एक ऊंची जंप का प्रदर्शन करता है और गलती से व्यायामशाला के नीचे सुरंग का पता चल जाता है। जब लीसी जांच करने के लिए नीचे जाती है तो वो दूसरी तरफ जेकी को फोन पर किसी से बात करते हुए सुनती है। वो स्कूल आने के अपने सच्चे इरादों के बारे में सब कुछ बताता है। लीसी को वो विश्वासघाती लगता है और उसके द्वारा उपयोग किया जाने पर वो उसे एक अपराधी के रूप में देखती है। उसके अतीत के बारे में पता करने के बाद उसे धमकी देती है कि अगर वो अपनी नौकरी और उसके घर को तुरंत नहीं छोड़ेगा तो पुलिस को फोन करेगी। उसे समझाने का कोई तरीका न देखकर जेकी दूर जाने के लिए सहमत हो जाता है। अगले दिन बड़ी परीक्षा है जिसकी छात्र लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं। शुरू होने से पहले वे अलग अलग तस्वीरें लाते हैं और उन्हें घूरते हैं। पूछने पर उन्होंने खुलासा किया कि जेकी ने उन्हें प्रेरित रखने के लिए उन्हें सबसे ज्यादा प्यार करने वाले की एक तस्वीर लाने की सलाह दी थी। एक छात्र ने लीसी को बताया कि जेकी की प्रेरणा वाली तस्वीर उसने अपने दराज में रखी है। सच जानने के लिए वो इसकी जांच करती है और खुद की एक तस्वीर पाती है जो उसने टाइम कैप्सूल में पाई थी। तभी जैनेप एक पत्र के साथ आती है जो जेकी ने लीसी के लिए भेजा था। पत्र कहता है कि उसे उसका विश्वास तोड़ने के लिए खेद है। वो यह भी बताता है कि उसने पैसे मिलने के बाद भी एक शिक्षक के रूप में नया जीवन शुरू करने का फैसला किया था।
जैनीप कहती है कि जेकी एक बैंक को लूटने की राह पर है। अगर लीसी ने उसे नहीं रोका तो वो फिर से अपराध की दुनिया में प्रवेश कर सकता है। लीसी तुरंत उसे फोन करने की कोशिश करती है, लेकिन कॉल सीधे वॉइस मेल पर चली जाती है। उसे उसके साथ बात करने के लिए एक विज्ञान परियोजना का उपयोग करने का विचार मिलता है। छात्रों की मदद से योजना काम करती है, लेकिन जेकी का साथी परियोजना को तोड़ देता है। अंत में जेकी को पता चलता है कि वो एक शिक्षक के रूप में अपना जीवन जीना जारी रखना चाहता है और अपने साथी को छोड़ देता है। उसके बाद वो लीसी के लिए एक उपहार लेकर उसके घर जाता है और उससे उसकी प्रॉम डेट बनने के लिए कहता है। वो बॉक्स खोलती है और अंदर एक सुंदर पोशाक पाती है। वे सीढ़ियों के अंत में मिलते हैं और चूमते हैं। स्कूल में प्रिंसिपल दस बी के परीक्षा पत्रों की जांच करते हुए खुशी से रोती हैं। उन्होंने जो प्रगति दिखाई है वो प्रशंसनीय है और सारा श्रेय जेकी को जाता है। वो चाहती है कि वो एक स्थायी शिक्षक के रूप में रहे, लेकिन जेकी साफ बात देता है कि वो योग्य नहीं है। प्रिंसिपल परवाह नहीं करती। वो उसके लिए एक हाई स्कूल डिप्लोमा बनाती है और उसे रहने की अनुमति दे देती है। अंत में जेकी युगल प्रोम में सभी के साथ जुड़ता है और उसका मन से आनंद लेता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। अगले नई दास्तान तक अपना ख्याल रखें। Thanks for watching movies Hindified.